श्रीमद् भगवद गीता के सोलहवें अध्याय में दैवीय और आसुरी संपत्ति का वर्णन किया गया है। हम सभी विचार कर रहे हैं आसुरी संपत्ति के विषय में। हमने पूर्व विचार किया था अभय, सत्व संशुद्धिर आदि, ये सभी दैवीय संपत्ति थी। अभी हम विचार कर रहे हैं आसुरी संपत्ति के विषय में। और कहा, दंभ, दर्प, अभिमान, क्रोध, पारुष्य, कठोरता, ये सभी आसुरी संपत्ति हैं। अगर हम अपने जीवन में आसुरी संपत्ति को अभिलक्ष्य करके पैदा होते हैं तो ये सभी गुण हमारे साथ आते हैं। अगर हम अपने जीवन में दैवीय संपत्ति को अभिलक्ष्य करके पैदा होते हैं तो अब अभयम सुधीर आदि से लेकर नाति मान्यता पर्यंत तक 26 गुण, इन गुणों को लेकर हम पैदा होते हैं। तो हम विचार कर रहे हैं दैवी और आसुरी संपत्ति के विषय में। तो यहाँ अब सभी के मन में एक प्रश्न उठना स्वाभाविक है कि क्या हम आसुरी संपत्ति से दैवी संपत्ति में अपने स्वभाव को परिवर्तन कर सकते हैं? क्या हम अगर दैवी संपत्ति को लेकर पैदा हुए हैं तो क्या हम आसुरी संपत्ति में भी जा सकते हैं? दैवी संपत्ति का आसुरी संपत्ति में परिवर्तन होना तो मुश्किल है, क्योंकि अगर मनुष्य ने एक बार पूर्ण पुरुषार्थ करके, प्रयत्न करके अपने जीवन को ऊपर उठा लिया है, उस स्थिति तक पहुंचा दिया है, तो वह फिर नीचे नहीं आ सकता। अगर मान लो वह भूलवश, कारणवश, कहें कि प्रमादवश, आलस्यवत अगर वह आ भी जाता है तो पुनः उसी स्थिति में लौटने का प्रयास करता है। दैवी संपत्ति में पुनः ऊर्ध्वारोहण होने का प्रयास करता है।
क्योंकि यह मनुष्य का स्वभाव ही है। अगर उसने एक बार परम अति उत्तम रस का रसास्वादन कर लिया है, अगर उसने एक बार उत्तम रस को चख लिया है तो वह पुनः क्षीण सुख में तृप्त नहीं होता, उसे संतुष्टि नहीं मिलती। ऐसे ही अगर हम एक बार दैवीय संपत्ति के रस को चख चुके हैं तो हम अगर मान लो किसी कारणवश आसुरी संपत्ति में आ भी जाते हैं तो हम दैवी संपत्ति में पुनः लौटने का प्रयास करते हैं। क्योंकि यह मनुष्य का स्वभाव ही हम पूर्व कह चुके हैं, क्योंकि उत्तम सुख और परम रस को पाने के बाद मनुष्य क्षीण अर्थात क्षणिक सुख में फिर संतुष्ट तृप्त नहीं होता है। जैसे मानो कोई मनुष्य है, उसके पास धन संपत्ति वैभव है, वह पूर्ण रूप से सुखी है, उसके पास खाने पीने की कोई कमी नहीं है। अगर वह किसी दिन कारणवश दाल रोटी खाए तो उसको कैसा लगेगा? ऐसा ही होता है अगर कोई मनुष्य दैवी संपत्ति में जीता है और आसुरी संपत्ति में आ जाए तो वह पुनः दैवी संपत्ति में लौटने का प्रयत्न करता है। ऐसे ही जिस मनुष्य ने पूर्व रसों का, अच्छे अच्छे रसों का स्वादिष्ट रसापान कर लिया है, अगर वह दाल रोटी खाएगा तो कैसा लगेगा? तो वह पुनः उसी स्थिति में जाने की कोशिश करेगा, वह पुनः उसी पद प्रतिष्ठा अपने धन वैभव को प्राप्त करने का प्रयास करेगा। इसको हम एक दृष्टांत के माध्यम से भी देख सकते हैं। जैसे मानो कोई व्यक्ति प्रधानमंत्री बना, जो उसे प्रधानमंत्री बनने में सुख, रस, मान, प्रतिष्ठा मिलती है, वह उसे किसी निम्न पद पर मिलने पर नहीं मिलती है। उसे अगर उसने प्रधानमंत्री बनने पर उस रस का रसास्वादन कर लिया है, उस रस को चख लिया है, उसके बाद उन्हें पुनः अगर कोई मंत्री पद या मुख्यमंत्री पद देते हैं तो वह उसे स्वीकार नहीं करता है। क्यों? क्योंकि उसने प्रधानमंत्री जब वह बना था तो उसने उसका रस देख लिया था कि उसमें कितना उसको आनंद आता था। वह उसे मुख्यमंत्री या मंत्री पद पर रहकर नहीं मिल सकता। तो वह अगर उसे मौका मिलता है तो पुनः प्रधानमंत्री के पद पर होने के लिए आरूढ़ हो जाता है। ऐसा ही अगर हम दैवी संपदा में एक बार जा चुके हैं, उसका हमने रसास्वाद कर लिया है, तो हम आसुरी संपदा में आ भी जाते हैं भूलवश, क्योंकि मनुष्य तो भूल कर सकता है, भूल तो सबसे ही होने की संभावना होती है। अगर वह आ भी जाता है तो पुनः पूर्ण पुरुषार्थ करके उस स्थिति में लौटने का प्रयत्न करता है। दैवी संपत्ति से आसुरी संपत्ति में नहीं आ सकते। श्रीमद् भगवद गीता में द्वितीय अध्याय में भी कहा है, परम दृष्ट्वा निवर्तते। अगर हमने उत्तम, अति उत्तम परम रस का रसास्वादन कर लिया है तो हम फिर क्षीण क्षणिक सुख में अपना हित नहीं देखते, हम उसी रस को चाहने की कामना करते हैं। तो हम यही है कि हम अगर दैवी संपत्ति से आसुरी संपत्ति में आ भी जाते हैं तो पुनः उसी स्थिति में लौट जाते हैं, हम दैवी संपत्ति से नीचे नहीं आ सकते। क्योंकि जैसे हम देखें, अगला प्रश्न था कि क्या हम अगर आसुरी संपत्ति को लेकर पैदा हुए हैं तो क्या हम दैवी संपत्ति में आरूढ़ हो सकते हैं, हम दैवी संपत्ति में जा सकते हैं? तो इसका उत्तर है हाँ। अगर हमने अपनी बुद्धि में पूर्ण निश्चय कर लिया है, सोच समझ लिया है, हमने आसुरी संपत्ति में रहकर उसके रस को चख लिया है, उसके बाद अगर हमारे मन में कोई शुभ संकल्प जागृत हो जाता है, कोई पूर्ण जन्म का हमारे मन में संकल्प जागृत हो जाता है, तो हम आसुरी संपत्ति से दैवी संपत्ति में आ सकते हैं। यह बहुत ही आसान है। जैसे हमने देखा था कि अगर हम मान लो एक बार प्रधानमंत्री बने तो हम पाँच वर्ष पूरे हो जाते हैं, तो अगर हम पुनः नहीं बन पाते हैं, हम कोई मुख्यमंत्री या मंत्री का पद ग्रहण करते हैं, पुनः हम प्रधानमंत्री पद को पाना चाहें तो नहीं हो सकता, यह तो असंभव है। बहुत प्रयास करें तो हो जाए, लेकिन यह तो हमारे हाथ में है। वहाँ तो बाहर की बाधाएँ होती हैं, हम दूसरे लोगों पर निर्भर होते हैं, लेकिन यहाँ तो हम अपने पर आत्मनिर्भर हैं। हम अपने को आसुरी संपत्ति से दैवी संपत्ति में परिवर्तन कर सकते हैं। यहाँ कोई भारी बाध्यता नहीं है, यहाँ तो हम स्वयं ही हैं। अगर हमने अपनी बुद्धि में, अंतःकरण में पूर्ण निश्चय कर लिया है और आसुरी संपत्ति में रहकर जो हमने रस देखा, देखा कि इसमें तो कोई रस ही नहीं है, फिर अगर हम दैवी संपत्ति में आना चाहते हैं तो हम आ सकते हैं। बस वह शर्त एक है कि अगर आप चाह कर ले, परंतु मनुष्य अपने प्रारब्ध के विपरीत चाह करना बड़ा ही मुश्किल होता है, उसे बड़ा ही कठिन प्रतीत होता है। अगर उसने चाह कर ली तो वह आसुरी संपत्ति से दैवी संपत्ति में आ सकता है। यह सत्य है, क्योंकि मनुष्य ही एक ऐसा प्राणी है जिसको उस परम पिता परमात्मा ने इस जगत में इस नियति से भेजा है कि वह अगर अपने आंतरिक रूप से परिवर्तन करना चाहे तो कर सकता है। वह अपने को जैसा बनाना चाहे बना सकता है। जैसे एक मूर्तिकार होता है, एक शिल्पकार होता है, वह उस मूर्ति को जैसा आकार देना चाहे दे सकता है। वह उसके हाथ में होता है कि उस, वह उस मूर्ति को कैसा बनाए। या तो वह उस मूर्ति को अच्छा बनाए या बेकार बनाए, यह उस शिल्पकार के हाथों में होता है। ऐसे ही हमारा आंतरिक जो जीवन है वह हमारे हाथों में है। बाह्य जीवन तो हमें पूर्ण जन्म में जो हमने कर्म किए या माता पिता से हमें शरीर मिलता है, इसको तो हम चेंज नहीं कर सकते, थोड़ा बल तो बढ़ा सकते हैं, परंतु हम अपने आप को आंतरिक रूप से परिवर्तन कर सकते हैं। यह संभव हो सकता है अगर हमने अपने प्रारब्ध के विपरीत चाह कर ली है, दृढ़ निश्चय कर लिया है कि हमको आसुरी संपत्ति से दैवी संपत्ति में आरूढ़ होना है। तो यही है कि हम आसुरी संपत्ति से दैवी संपत्ति में अपने आप को परिवर्तन कर सकते हैं। अब एक प्रश्न फिर खड़ा हो जाता है कि अगर मानो हम अपने आप को आसुरी संपत्ति से दैवी संपत्ति में परिवर्तन कर रहे हैं तो हमको कैसे पता चलेगा हमारे अंदर परिवर्तन हो रहा है, हमारे अंदर दैवी संपदा अवतरित हो रही है? इसको हमें कौन बताएगा, कैसे हम जानेंगे? तो इसके बारे में तो हमको विचार करने की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि इसका जो निर्णय है यह तो समाज ही कर देता है, जो हमारे आसपास लोग रहते हैं वही कर देते हैं। क्योंकि जैसा हमारा आचरण, व्यवहार, हमारा सोचना बदल जाता है दैवी संपदा में रहते हुए, तो वह दूसरे लोगों को दिखता है जो हमारे साथ रहते हैं। तो इसके बारे में हमें विचार करने की कोई आवश्यकता नहीं है, यह तो अपने आप हो ही जाएगा। अगर ऐसा भी लगे कि हमको अपने आप दिखना चाहिए तो वह भी दिख जाएगा। आपको भी आपकी जो प्रवृत्ति है, हमारी जो प्रवृत्ति है, जो हमारा व्यवहार है, सोचने का तरीका है, सुनने का तरीका है, खाने का तरीका है, बैठने का तरीका है, यह सभी परिवर्तित हो जाते हैं दैवीय संपत्ति में आने से। तो हमको खुद भी महसूस होता है कि हाँ, कुछ तो हमारा परिवर्तन हो रहा है। जैसे मानो अब हम सभी श्रीमद् भगवद गीता का स्वाध्याय कर रहे हैं, अगर हमारी उसके सुनने में रुचि है, शास्त्रों को, वेद वेदांगों को सुनने में रुचि है, महापुरुषों को सुनने में रुचि है, अगर हम उनको सुनते हैं तो समझो कि हमारा परिवर्तन हो रहा है। हम धीरे-धीरे दैव संपत्ति में प्रवेश कर रहे हैं। वास्तव में अगर हम किसी को सुनते हैं तो ये सुनना भी एक प्रथम सीढ़ी है अपने आप को बदलने की, क्योंकि जो शब्द हमारे कान में जाता है, अगर हम सुनते हैं अपने आप को परिवर्तन करने के लिए, अगर जब वो शब्द हमारे कान में जाता है तो गूंज उठता है, वह शब्द गूंजता रहता है। तो वह शब्द जो हम महापुरुषों से, वेद, गीता शास्त्र आदि सुनते हैं, तो वह शब्द हमें दिशा देता है कि हमें यह कार्य करना है, यह कार्य नहीं करना है। तो वास्तव में शब्द के माध्यम से हमारा परिवर्तन हो जाता है अगर हम देखें तो। तो यही है कि हम आसुरी संपत्ति से दैवी संपत्ति में अपने आप को परिवर्तन कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान है, लेकिन देखने में थोड़ा कठिन प्रतीत होता है, क्योंकि जो हम पूर्व कर चुके हैं, हमारा जो प्रारब्ध है, जो कर्म है, उसके अनुसार हम अपना कार्य करते हैं, उसी के अनुसार अपना जीवन चलाते रहते हैं। अगर हम अपने प्रारब्ध के विपरीत सोच लें और समझ लें और बुद्धि में दृढ़ निश्चय कर लें, नहीं मेरे को तो परिवर्तन होना ही है, क्योंकि कब तक मैं इस आसुरी संपत्ति में रहते हुए अपने आप को, अपने जीवन को ऐसे ही खोते रहूँगा, तो एक दिन ऐसा आ ही जाता है कि हम परिवर्तित हो जाते हैं। तो यह तो रही यहाँ तक बात। तो अब एक प्रश्न और उठ सकता है कि अगर किसी को यह इच्छा जागृत हो जाए कि मेरे को जल्दी ही आसुरी संपदा से दैवीय संपदा में जाना है, तो हम कैसे जाएं? वह कौन सा उपाय है जिसके माध्यम से हम आसुरी संपदा से दैवीय संपदा में जा सकें? वैसे तो ये अगर हम निरंतर लगे रहें तो एक दिन तो हो ही जाता है, ये विकास प्रक्रिया के आधार पर है। लेकिन फिर भी योग दर्शन में पतंजलि ने कहा है, तीव्र संवेगानाम आसन्नः, अर्थात अगर हम अपनी चाह को तीव्र कर दें, जो हमारी चाह है उसको हम तीव्र कर दें, तो हम अपनी जो मंजिल है उसको शीघ्र प्राप्त कर लेते हैं, चाहे वो अपने आप को परिवर्तन करने की हो, चाहे वह भौतिक संसार की हो।
श्रीमद् भगवत गीता के चौदहवें अध्याय में भगवान गुरु ने भी कहा है, ऊर्ध्वं गच्छन्ति सत्त्वस्था मध्ये तिष्ठन्ति राजसा जघन्य गुणवृत्तिस्था अधो गच्छन्ति तामसाः। अर्थात जो मनुष्य सत्व गुण में स्थित रहता है वह निरंतर प्रगति को प्राप्त होता रहता है, और जो मनुष्य रजोगुण में रहता है वह जिस स्थिति में है उसी में जीता है, न आगे बढ़ता है न पीछे जाता है, बीच में ही रहता है। इसलिए कहा है मध्य तिष्ठन्ति राजसाः जघन्य गुणवृत्तिस्था अधो गच्छन्ति तामसा। जो मनुष्य आलस्य, प्रमाद आदि में रहता है वह अधोगति को प्राप्त होता है, उसकी निरंतर अधोगति होती रहती है। तो यही है, अगर हम अपने आप को शीघ्र अतिशीघ्र आसुरी संपदा से दैवी संपदा में परिवर्तन करना चाहते हैं तो इसका उपाय एक ही है कि एक तो हम अपनी इच्छा को तीव्र कर लें, तीव्र कर लें अर्थात व्यवहार, वाणी, आचरण ऐसा तीव्रता से परिवर्तन करें और सत्वगुण को अपने अंदर बढ़ाएं। कहा भी है कि एक भक्त साधु संत में सत्वगुण की प्रधानता होती है, सामान्य मनुष्य में रजोगुण की प्रधानता होती है और जो आलस्य प्रमाद करते हैं उनमें तमोगुण की प्रधानता होती है। अगर हम अपने अंदर सत्व गुण को बढ़ा लें और हम अपनी इच्छा को, जो अपना हमारा वेग है परिवर्तन होने का, उसको हम तीव्र कर लें तो हम परिवर्तन हो सकते हैं शीघ्र, अति शीघ्र से। क्योंकि लेकिन फिर भी यह यहाँ पर देखें तो हम एक विकास प्रक्रिया के आधार पर हम परिवर्तन होते हैं। जैसे मानो एक बीज हमने भूमि में डाला, वह बीज हमको दिखता नहीं है कि उसमें कुछ कार्य हो रहा है, वह बीज निरंतर अंदर अंदर से विकसित होता रहता है। होते होते एक दिन ऐसा आता है कि वह फूटकर बाहर निकल जाता है। ऐसे ही अगर हम निरंतर ईमानदारी से अपने जीवन में लगे रहें, अपने आप को जो ऊपर उठाने की जो प्रवाह है, जो इच्छा है, उसको ना तोड़ें, अपने आचरण उसके अनुसार करते रहें, तो एक दिन उस बीज की भांति हमारा भी विकास धीरे-धीरे होता रहता है। लेकिन वो हमको दिखता नहीं है, तो एक दिन वह भी हमको दिखने लग जाता है, वह समय आने पर प्रस्फुटित हो जाता है। तो हम घबराएं ना और निरंतर लगे रहें तीव्र इच्छा और अपने सत्वगुण को बढ़ाते हुए।
तो अब एक प्रश्न यहाँ भी उठता है, अगर हम देखें कि हमारे किसी कार्य में प्रवृत्ति कब होती है, कब मनुष्य आसुरी संपत्ति में जीता है और कब मनुष्य दैवी संपत्ति में जीता है। जब मनुष्य किसी कार्य में रस, सुख की अनुभूति करता है, तब वह उस कार्य में जीता है। संपूर्ण संसार आज इसी प्रवाह में चल रहा है, जिसमें वह अपने सुख, शांति, रस, जिसमें वह रस ढूंढता है, उसी कार्य को वह करता है। चाहे वह आसुरी संपत्ति में अगर वह रस ढूंढता है तो उसको करता है, अगर दैवी संपत्ति में वह रस ढूंढता है तो अपना जीवन दैवी संपदा के अनुसार चलाता है। बस अगर हम देखें तो एक रस ही है, एक सुख ही है जिसके कारण मनुष्य कार्य में प्रवृत्त होता है, उसी के अनुसार अपना जीवन चलाना चाहता है। अगर हम देखें, सोचें तो यही हमें उत्तर मिलेगा, हाँ, एक रस ही है जिसके कारण हम अपने जीवन को जिधर ले जाते हैं उस रस के कारण ही ले जाते हैं। तो हम सोचें कि अब हमने दैवी संपदा को देखा और आसुरी संपदा को देखा, इन सबको देखा और जो कुछ मन में प्रश्न आए उनका भी समाधान किया। तो हम निरंतर अपने को देखते जाएं, हम देखें कि हमारी किस कार्य में रस है, किस प्रवृत्ति में हमको रस आता है। रस तो हमको क्रोध करने में भी आता है, ईर्ष्या चुगली करने में भी आता है, क्योंकि भले ही वह आसुरी संपदा है, अगर मनुष्य अपने विवेक, अपने ज्ञान के अनुसार उसमें रस देखता है तो वह उस कार्य में प्रवृत्त हो जाता है। अगर मनुष्य अपने विवेक और ज्ञान के अनुसार अभयम, सत्व, संशुद्धिर, अक्रोध आदि में रस देखता है तो वह दैवी संपदा में प्रवृत्त हो जाता है। तो यही है कि हम अपने रस को बदलें। अगर हमारे मन में इच्छा जागृत हो गई है, अगर हमने निश्चय कर लिया है कि हम अपने आप को आसुरी संपदा से दैवी संपदा में परिवर्तन करना चाहते हैं, तो इसके लिए बस यही उपाय है कि हम अपनी इच्छा को तीव्र करें, अपने सत्गुण को बढ़ाएं और निरंतर अपने आप को देखें कि हमारी रुचि, हमारा रस किसमें आ रहा है। जिसमें हमारा रुचि रस होता है हम उसी को करते हैं। ओम शांति।